Hello dear friends, good morning. स्वागत है आपका हमारे YouTube channel group of home science में। तो आज हम अपने यूट्यूब चैनल का नया वीडियो लेकर आए हैं जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सभी प्रकार के एग्जाम में पूछे जाने वाले, तैयारी करने वाले जो भी स्टूडेंट हैं वो कृपया करके ध्यान से सुने वीडियो को और पेन और कॉपी लेकर के ही बैठे, क्योंकि क्वेश्चन बोलेंगे, कुछ कुछ क्वेश्चन बनेंगे, कुछ क्वेश्चन ओरली बोलते हैं, वो सारे क्वेश्चन आप नोट करते जाएँ अपने नोटबुक में। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न करवा रहे हैं हम ये प्रैक्टिस सेट के रूप में जो भी तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, TGT PGT हो या GIC हो या Assistant professor हो या लेक्चरर एग्जाम हो, यूजीसी नेट हो या ICAR NET JRF SRF हो, जो भी तैयारी करने वाले हों home science के, उन लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैनल है और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होते हैं, यहाँ पे क्वेश्चंस होते हैं प्रतिदिन। आप हमारे फेसबुक पेज पर भी जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है, और टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं, वो भी लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं कृपया करके सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन को बेल आइकन को ऑन करें। तो चलिए आज को शुरू करते हैं नए क्वेश्चन की तरफ। आज के इस क्वेश्चन वीडियो में थर्टीन क्वेश्चन रहेंगे। थर्टीन क्वेश्चन में से किसके कितने क्वेश्चन सही होते हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन ये है आपके सामने, Which one of the following is the only sugar of animal origin? निम्नलिखित में से कौन सा पशु मूल की एकमात्र शर्करा है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, लैक्टोज, सुक्रोज, स्टार्च एंड मैनोज। तो इसमें बताना है आपको कि एनिमल ओरिजिन की प्रोटीन ये शर्करा कौन सी है इसमें। अब देखिए ओरिजिन के हिसाब से अगर देखें तो दो तरीके की कैटेगराइज की गई है, एक प्लांट के और एक किंगडम, ठीक है, एनिमल किंगडम और प्लांट किंगडम, दो तरीके के। अब जो मनुष्य होते हैं वो एनिमल किंगडम में ही आते हैं, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। ये मनुष्य जो होते हैं ह्यूमन बींग्स, ये एनिमल किंगडम में ही है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि पशु मूल की एकमात्र शर्करा कौन सी है, तो वो आप लोग अच्छे से जानते होंगे कि लैक्टोज जो होती है वो मिल्क शुगर होती है एक प्रकार की, ठीक है, और ये जो है ये दूध में पाई जाती है। तो यहाँ पे ये एनिमल ओरिजिन की एक शुगर है, यहाँ पे शर्करा है, ठीक है। और अब कुछ क्वेश्चन इसमें बनाते हैं, नोट करिएगा आप लोग अच्छे से कि जैसे ऑप्शन में है लैक्टोज, तो लैक्टोज किस प्रकार की शर्करा है या किस प्रकार की शुगर है, किस प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, तो ये कैसा है। लैक्टोज है जैसे सुक्रोज और माल्टोज है, ये किस प्रकार के हैं, ये सब डाइसैकेराइड हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। लैक्टोज और सुक्रोज और ये सब कैसे हैं, डाइसैकेराइड हैं। और ग्लूकोज, फ्रक्टोज और मैनोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और मैनोज ये किस प्रकार की शर्कराएं हैं? ये हैं मोनोसैक्राइड, ठीक है, इनको भी नोट कर लीजिएगा। और स्टार्च है जैसे ग्लाइकोजन है, हेमीसेलुलोज है और सेलुलोज है, ये सब किस प्रकार की शर्कराएं हैं? ये हैं पॉलीसैकेराइड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कितने सारे क्वेश्चन बन गए हैं आपके, अच्छे से क्वेश्चन बन गए। और जैसे फार्मूला भी पूछ देता है कभी कभी कि सुक्रोज का रासायनिक फार्मूला क्या होता है, तो और जैसे स्टार्च का पूछ दिया, ये सब चीज़ें पूछ देता है, तो ये भी आप लोग नोट करना अच्छे से कि सुक्रोज का जो होता है वो क्या होता है, C twelve C C twelve H twenty two O eleven. और स्टार्च का या कार्बोहाइड्रेट का क्या होता है, हम बोलते हैं उसको C six H ten O five, ठीक है। और लैक्टोज तो बता ही दिया हमने कि इसका जो सही ऑप्शन क्या है, इसका सही ऑप्शन है लैक्टोज, ठीक है। ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो पशु मूल की एकमात्र प्रोटीन है वो है लैक्टोज। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। आज का सेकंड क्वेश्चन है lactose enhance the absorption of which one of the following, यानी कि लैक्टोज निम्नलिखित में से किसके अवशोषण को बढ़ाता है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन कौन सा है? पहला ऑप्शन है मैग्नीशियम, दूसरा है आयरन, तीसरा है जिंक और चौथा है कैल्शियम। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं ये जो, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? लैक्टोज निम्नलिखित में से किसके अवशोषण को बढ़ाता है? आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन थोड़ा आप लोगों को भी पता होगा बट थोड़ा घुमा फिरा हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, थोड़ा टेक्निकल क्वेश्चन है, टफ है। लैक्टोज जो होता है वो किसके एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है? यहाँ पे बढ़ाता है कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। लैक्टोज जो होता है वो कैल्शियम कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, ठीक है। और जैसे विटामिन डी भी होता है वो भी कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में ही हेल्प करता है, ठीक है। तो ये सब इंटर रिलेटेड हैं एक दूसरे के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। थर्ड क्वेश्चन है which one of the following is a transactional model of communication, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा संचार का एक ट्रांजैक्शनल मॉडल है। यहाँ पे चार मॉडल दिए हैं, देखिएगा। ये जो लॉसवेल मॉडल है, एरिस्टोटल मॉडल है और बर्लो मॉडल है एंड शैनन वीवर मॉडल है। यहाँ पे चार मॉडल दिए हुए हैं, तो इसमें कौन सा मॉडल है जो वो ट्रांजैक्शनल मॉडल है। तो ये देखिए तीन थ्री टाइप्स के कम्युनिकेशन के कैटेगराइज किए गए हैं मॉडल। एक लीनियर मॉडल होते हैं, ठीक है, कौन से होते हैं, कहते हैं लीनियर मॉडल, ठीक है। और दूसरे कौन से होते हैं, दूसरे होते हैं ट्रांजैक्शनल मॉडल, जो क्वेश्चन में पूछ रहा है, इसको भी ध्यान दीजिएगा, ट्रांजैक्शनल मॉडल। और तीसरा कौन सा होता है, तीसरा होता है इंटरैक्टिव मॉडल, ठीक है, इंटरैक्टिव मॉडल, इसको भी ध्यान दीजिएगा। तो लीनियर मॉडल में कौन कौन से आते हैं, कौन कौन से कम्युनिकेशन के जो मॉडल होते हैं संचार के, वो कौन कौन से आते हैं लीनियर मॉडल में, ध्यान से आप लोग नोट करते जाना, मैं बोल रहा हूँ जो चीज़ें, ठीक है। लीनियर मॉडल में आते हैं जैसे लॉसवेल मॉडल हो गया, ठीक है, इसमें भी पहला ऑप्शन दिया है, लीनियर मॉडल में आएगा ये, लॉसवेल जो है वो लीनियर मॉडल में आएगा, ठीक है। और एरिस्टोटल मॉडल और बर्लो मॉडल। पहला, दूसरा, तीसरे ऑप्शन के जो हैं ये सब क्या हैं, ये लीनियर मॉडल, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे। और जो ट्रांजैक्शनल मॉडल हैं वो कौन कौन से हैं, ट्रांजैक्शनल मॉडल होते हैं एक जो बर्लैंड मॉडल होता है एक, ठीक है, एक ये मॉडल होता है, और दूसरा होता है शैनन वीवर, ठीक है, जो इसमें दिया है। यहाँ पे पूछ भी क्या रहा है कि ट्रांजैक्शनल मॉडल ऑफ कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है, यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है ट्रांजैक्शनल मॉडल ऑफ कम्युनिकेशन, यहाँ पे सही है बर्लो, ये sorry Shannon and Weaver model सही है यहाँ पे, ठीक है। और इंटरेक्टिव कम्युनिकेशन के मॉडल कौन से होते हैं, तो इंटरेक्टिव में जो आएंगे वो कौन से आएंगे, वाइट मॉडल हो गए और स्क्रैम मॉडल हो गया, ये सब किस में आए, ये इंटरेक्टिव कम्युनिकेशन मॉडल हैं। ध्यान से नोट कर लेना आप लोग इन सारे क्वेश्चंस को। और चलते हैं क्वेश्चन नंबर आज का चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन है the process in which protein gets uncoiled losing its original property is known as, यानी कि वह प्रक्रिया वह प्रक्रिया जिसमें प्रोटीन अपने मूल गुण को खोते हुए बिना कुंडली के हो जाता है, क्या कहलाता है, कोएगुलेशन, रीनेचुरेशन या डीनेचुरेशन या सैपोनिफिकेशन। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है, यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है, यहाँ पे डीनेचुरेशन है, यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो सही है, ठीक है। क्योंकि रीनेचुरेशन जो होता है वो क्या होता है, जब हम हीट देते हैं किसी प्रोडक्ट में, प्रोटीन में, तो वो क्या है कि वो टूटती तो है किसी ना किसी फार्म में, प्रोटीन जो वो है वो उसकी श्रृंखला श्रृंखलाएं जो होती है अपने मूल कण को खो देती है गुण को, लेकिन जैसे हम हीट को बंद करते हैं वो अपने उस पुनः उसी कंडीशन में आ जाती है, ठीक है। और जबकि डीनेचुरेशन में ऐसा नहीं होता है। डीनेचुरेशन में अगर हमने एक बार प्रोटीन को गर्म किया या किया तो वो श्रृंखला अपना मूल गुण खो देती है, ठीक है। और कोएगुलेशन क्या होता है, जब हम प्रोटीन को हीट करते हैं तो वो मतलब वो उसको हम कोएगुलेशन बोलते हैं, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और सैपोनिफिकेशन है, ये एक क्या है, ये फैट की एक प्रोसेस है साबुन बनाने की, इसको भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है आज का, enzymes are chemically which type of compounds. यहाँ पे यानी कि एंजाइम रासायनिक रूप से किस प्रकार के यौगिक हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, पहला है विटामिन, दूसरा है कार्बोहाइड्रेट और तीसरा है फैट और चौथा है प्रोटीन। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है, यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है, प्रोटीन। क्योंकि देखिए समझाते हैं थोड़ा, यहाँ पे सही ऑप्शन कौन सा है? प्रोटीन। एंजाइम रासायनिक रूप से किस प्रकार के यौगिक हैं? जो एंजाइम्स जो होते हैं वो सभी एंजाइम्स जो हैं वो प्रोटीन होते हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे सारे जो एंजाइम्स होते हैं, जितने भी एंजाइम हैं वो सब प्रोटीन होते हैं, परंतु सभी प्रोटीन्स एंजाइम नहीं होते हैं। इस जस्ट अपोजिट बन रहा है इसका, ठीक है, ध्यान रखिएगा कि सारे एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन होते हैं, लेकिन सभी प्रोटीन्स एंजाइम नहीं होते हैं। तो यहाँ पे सही ऑप्शन कौन सा है? यहाँ पे डी ऑप्शन सही है, प्रोटीन्स। क्वेश्चन नंबर छठवें पे चलते हैं। आज का छठवां क्वेश्चन है, which one of the following is an example of metalloprotein. निम्नलिखित में से कौन मेटेलोप्रोटीन का उदाहरण है? ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है ग्लाइकोप्रोटीन, दूसरा है हीमोग्लोबिन, तीसरा है न्यूक्लियोप्रोटीन और चौथा है लाइपोप्रोटीन। तो यहाँ पे सही ऑप्शन कौन सा है? यहाँ पे यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है हीमोग्लोबिन, सही ऑप्शन है यहाँ पे, क्योंकि हीमोग्लोबिन जो है वो मेटेलोप्रोटीन है। ठीक है, इसमें जो मेटल एक पाया जाता है जिसको हम क्या बोलते हैं? आयरन। ठीक है, और ग्लाइकोप्रोटीन है जैसे न्यूक्लियोप्रोटीन है और लाइपोप्रोटीन है, ये सब किस प्रकार की प्रोटीन है? ये सब कंजुगेटेड प्रोटीन है। ठीक है, और कंजुगेटेड प्रोटीन मेटेलोप्रोटीन भी है, ध्यान रखिएगा इसको। और जो बाकी तीन ऑप्शन है ग्लाइकोप्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन और lipoprotein, these are all conjugated protein, but here only metalloprotein is haemoglobin. Okay, right answer B, haemoglobin. Question number सात पे चलते हैं। आज का सातवां क्वेश्चन है, which one of the following required more water for its growth in the food. ठीक है, ये थोड़ा नीचे हो गया है, इसको ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किसे भोजन में अपनी वृद्धि के लिए अधिक पानी की आवश्यकता होती है? हम्म यहाँ पे पहला ऑप्शन है बैक्टीरिया, दूसरा है फंजाई, तीसरा है ईस्ट और चौथा है both B and C. Question number सातवां है आज का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इसमें जो सबसे अधिक पानी, मतलब कि जो वाटर जहाँ पे सबसे ज़्यादा नमी या वाटर होगा वहाँ पे कौन सी चीज़ इसमें से ग्रोथ करती है सबसे जल्दी? बैक्टीरिया है, फंजाई है, ईस्ट है या बोथ बी एंड सी है। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है? बैक्टीरिया जो है वो सबसे जल्दी पानी में ग्रोथ करता है, ह्यूमिडिटी में ग्रोथ करता है। कोई भी फ्रूट प्रोडक्ट है अगर उसमें मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है तो सबसे जल्दी बैक्टीरिया डेवलप करते हैं वहाँ पे। जैसे मिल्क कोई ले लो, ठीक है, तो उसमें सबसे जल्दी जो है वो बैक्टीरिया डेवलप होते हैं। मोस्टली जो प्रोटीन रिच फूड होते हैं वहाँ पे, ठीक है, उनमें सबसे जल्दी बैक्टीरिया ग्रोथ करते हैं। और एक क्वेश्चन और यहाँ पे बनता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रोथ करने के लिए जैसे है तो कितना मिनिमम कितना वाटर परसेंट होना चाहिए, तो वो मोर देन थर्टी परसेंट, यानी कि तीस परसेंट तक अगर पानी है वहाँ पे, ह्यूमिडिटी है या मॉइस्चर है तो वहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म इजीली ग्रोथ कर जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सातवां कंप्लीट हुआ। आज का आठवां क्वेश्चन देखते हैं। Infant botulism is caused by, ठीक है, एक डिजीज है इन्फेंट बाटुलिज्म जो छोटे बच्चों में होता है, ठीक है। जैसे बच्चा पैदा हुआ, हम्म, बच्चा पैदा हुआ तो क्या करते हैं लोग, कुछ लोग अभी भी पुरानी कुप्रथाओं को लेकर के चलते हैं कि उसको शहद चटा देते हैं थोड़ा सा, ठीक है। और शहद में क्या होते हैं मोस्टली, शहद में जो उसको स्पॉट्स होते हैं क्लोस्ट्रीडियम के, तो वो बच्चे को नुकसान करते हैं, जिससे बच्चे को डायरिया हो जाता है और यहाँ तक कि इवन बच्चा मर भी जाता है, डेथ भी हो जाती है उसकी इसको लेकर के अगर शुरुआत में। इसीलिए बोला गया कि बच्चे को छः महीने तक कुछ नहीं देना है, सिर्फ माँ का दूध पिलाना है, कोलेस्ट्रम पिलाना है बच्चे को, माँ का दूध, फर्स्ट दूध, ठीक है। और यहाँ पे सही ऑप्शन हम पहले देखते हैं कि शिशु बॉटुलिज्म किसके कारण होता है। तो पहला है क्लोस्ट्रीडियम, दूसरा है सिगेला डिसेंट्री, तीसरा है सैल्मोनेला टाइफी और चौथा है स्टैफिलोकोकस ऑरियस, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है, यहाँ पे सही ऑप्शन है क्लोस्ट्रीडियम बाटुलिज्म, ठीक है। इसकी इसको इसको लेकर के जो है इसकी उससे तो इन्फेंट बाटुलिज्म डिजीज होती है बच्चों में, शिशुओं में, ठीक है। और जो सिगेला है, सिगेला डिसेंट्री, इसकी कहें मतलब ये डिसेंट्री पैदा करता है, दस्त होते हैं बच्चों में या बड़ों में जहाँ पे होता है ये बैक्टीरिया, उसका रिस्पॉन्सिबल रहता है। और सैल्मोनेला टाइप ही होता है ये टाइफाइड, इसके जो मतलब होता है जहाँ पे ये होता है तो उसको टाइफाइड हो जाता है इससे, ये उसको उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और स्टैफिलोकोकस जो होता है ये मोस्टली ये फूड पॉइजनिंग का एक कारण है, ठीक है। जैसे न वोमिटिंग वगैरह हो जाती हैं और तो ये एक प्रकार से फूड पॉइजनिंग होता है। किसके द्वारा, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है बैक्टीरिया है स्टैफिलोकोकस ऑरियस। क्योंकि जैसे ये कहाँ पाया जाता है, मोस्टली नेल्स हैं, जैसे हेयर्स हैं, बोलते हैं ना कि खाना खून छोटे रखना है, बाल नहीं आने देने खाने में, तो उन चीज़ों में ये मोस्टली पाए जाते हैं। कौन, स्ट्रेप्टोकोकस नहीं, स्टेफिलोकोकस ऑरियस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आज का नौवां क्वेश्चन देखते हैं। नौवां क्वेश्चन है, which one of the following is a fermented product, निम्नलिखित में से कौन सा एक किण्वित पदार्थ है। हिंदी वाले ध्यान दें, फर्मेंटेड को किण्वित बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, देखिए पहला ऑप्शन जो है वो कॉटेज चीज है, दूसरा है कंडेंस मिल्क, तीसरा है सेवरक्राट और चौथा है छेना, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है फर्मेंटेड जो मिल्क मिल्क प्रोडक्ट है यहाँ पे, मतलब डेयरी प्रोडक्ट बोलें या फर्मेंटेड प्रोडक्ट बोलें, क्योंकि सारे ही डेयरी प्रोडक्ट हैं, तो इसमें सही ऑप्शन कौन सा है, सी जो है वो सही ऑप्शन है, सेवरक्राट जो है वो फर्मेंटेड प्रोडक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दसवां चलते हैं, आज का दसवां क्वेश्चन है, the major source of food contamination is, यानी कि खाद्य संदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, ये भी क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजन का है, समझते हैं इसको।
पहला है सॉइल, दूसरा है एयर, तीसरा है वाटर और चौथा ऑप्शन है फूड हैंडलर्स, ठीक है। तो देखिए मेजर जो फूड कंटामिनेशन होते हैं या दूषित होते हैं उसमें बैक्टीरिया और माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो ग्रोथ करते हैं वो मोस्टली होते हैं कहाँ से, जब हम हार्वेस्टिंग करते हैं फूड की, जैसे किसी भी प्रकार के, तो वो उस समय अगर हम उसको सुरक्षित रख लिए उसके बाद तो वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म या ग्रोथ कंटामिनेटेड फ्री हो जाता है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन कौन सा होना चाहिए, यहाँ पे यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है सॉइल, ठीक है। क्योंकि अगर एक चम्मच हम सॉइल लेते हैं तो उसमें लाखों मिलियन करोड़ों में जो होते हैं वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसमें बैक्टीरिया, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा है, ए सॉइल। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखते हैं आज का, which pigment are present in egg, अंडे में कौन से वर्णक मौजूद होते हैं। यहाँ पे जैंथोफिल है पहला ऑप्शन, दूसरा है बीटा कैरोटीन, तीसरा है एंथोसाइनिन और चौथा है बोथ ए एंड बी, ठीक है। यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है, यहाँ पे सही ऑप्शन देखते हैं हम, ये जो बोथ डी ऑप्शन सही है, बोथ ए एंड बी, यानी कि जैंथोफिल और बीटा कैरोटीन जो होता है वो अंडे में ये पिगमेंट मौजूद होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आज का बारहवां देखते हैं, question number, which anti microbial substance is present in milk, दूध में कौन सा रोगाणुरोधी पदार्थ मौजूद होता है। यहाँ पे देखिएगा कैसीन जो है वो क्या है, एक मिल्क प्रोटीन है, ठीक है, पहला ऑप्शन। दूसरा है लैक्टोपेरिन और तीसरा क्या है इम्यूनोग्लोबिन, ये भी एक प्रकार की प्रोटीन है। और लाइसोजाइम क्या है, लाइसोजाइम एक एंजाइम है, ठीक है। लेकिन लाइसोजाइम मिल्क में नहीं पाया जाता है, ध्यान रखना इसको, लाइसोजाइम जो है वो मिल्क में नहीं पाया जाता है। ये किसमें पाया जाता है, ये शरीर में पाया जाता है, बॉडी में पाया जाता है, ये सेल के अंदर पाया जाता है, ठीक है, जो बैक्टीरिया को खा जाता है, बैक्टीरिया को किल कर देता है बॉडी के अंदर। इसको नोट करिएगा, लाइसोजाइम जो है उसका ये रोल और फंक्शन से उसकी क्वालिटी है, ठीक है। और यहाँ पे जो सही ऑप्शन वो क्या है, लैक्टोपेरिन है, ठीक है। ये एक प्रकार का एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस है जो दूध में मौजूद रहता है, लैक्टोपेरिन, और एक और रहता है लैक्टो परऑक्सीडेज, ठीक है, इसको भी नोट कर लीजिएगा, लैक्टोपेरिन और लैक्टो परऑक्सीडेज ये दोनों एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस हैं जो दूध में प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, which one of the following is found on the egg cell, निम्नलिखित में से अंडा की कोशिका में पर पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे पहले पहला ऑप्शन देखते हैं, पहला ऑप्शन जो है वो क्लोस्ट्रीडियम बाटुलिनम, दूसरा है वाइब्रियो कॉलरा, तीसरा है बैसिलस सेरस और चौथा है सैल्मोनेला टाइफी, ठीक है। यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है, यहाँ पे सही ऑप्शन है सैल्मोनेला टाइफी, ठीक है। ये जो अंडे के जो जैसे हम देखते हैं उसका जो ऊपर सेल होती है जो उसकी वाइट, तो उसमें क्या है कि जब अंडा देती है मुर्गी तो उसका जो फीकल मैटर लगा रहता है ना, तो वो बैक्टीरिया ये उसमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो अगर उसको अच्छे से साफ नहीं किया, अच्छे से अगर उसको कंटामिनेटेड फ्री नहीं किया हमने माइक्रो ऑर्गेनिज्म किल नहीं किए उसके, तो ये उसमें रह जाता है और उसकी इसको खाने से डिजीज पैदा हो जाती हैं, ठीक है। सैल्मोनेला टाइफी जो है इसका रिस्पॉन्सिबल रहता है, इसका माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसका बैक्टीरिया, ठीक है। और तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो ज़रूर बताएं कमेंट करके, और जो भी क्वेरी है आपकी कमेंट करके बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों तक जो लोग नहीं जुड़े अभी वो भी जुड़ जाएं। और टेलीग्राम और फेसबुक पर भी आप लोग जुड़ सकते हैं, वहाँ भी क्वेश्चन पड़े रहते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, इससे भी अच्छे क्वेश्चन जो यूजीसी नेट एग्जाम में अक्सर कहीं ना कहीं किसी तरीके से घुमा फिरा के वहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। और ज़्यादातर आप अगर स्टडी कर रहे हैं अच्छे से कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, अगर आपका लगा है एग्जाम, तो ध्यान रहे कि बुक्स को प्रेफर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ना कि किसी के नोट्स, और ज़्यादा टाइम आप इन कहीं भी वेस्ट मत करें। अगर एग्ज़ाम आपके आने वाले हैं अगस्त सितंबर में, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग बुक्स को प्रेफर करें, उनसे तैयारी करें, और ज़्यादा से ज़्यादा आप टेक्स्ट बुक फॉलो करें, ना कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बुक कोई भी खरीद ली कॉम्पिटिटिव एग्जाम की किसी भी कंपटीशन की, तो मोस्टली गलतियाँ ही मिलेंगी आपको, आप खुद कंफ्यूजन हो जाएंगे उनमें से। तो ज़्यादातर टेक्स्ट बुक ही परचेज करें, उनसे आप पढ़ाई करें, ठीक है। मिलते हैं कल के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।